नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल गोसाई आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ESZ Academy पे। आज हम आपके लिए कुछ अलग क्वेश्चन लाए हैं। जैसे इस टाइप के क्वेश्चन आपने देखे होंगे, वन रूट फाइव, फिर इसके अंदर रूट फाइव, रूट फाइव और ये सो ऑन इन्फिनिटी तक। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन आपने देखे होंगे। रूट फाइव के अंदर root five, root five, root five और ये चलता रहेगा जहाँ तक अनंत तक चलता रहेगा। ठीक है, तो इस टाइप क्वेश्चन कैसे करेंगे हम देखते हैं। पहले तो बता दूं इसका आंसर, आपको बस कुछ नहीं करना है, इसका आंसर सीधे सीधे होता है फाइव। जो भी इसके अंदर हो, एक ही नंबर ऐसे रूट के अंदर फाइव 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 है तो इसका आंसर सीधे क्या हो जाएगा, फाइव। ठीक है, आपको बस इतना ध्यान रखना है, इसका आंसर फाइव होगा। आगे देखते हैं कैसे सॉल्यूशन करते हैं, ऐसा कैसे निकाला हमने ये। देखो, मान लो ये x है, root five root five root five root five और ये इन्फिनिटी तक क्या है, x के बराबर है। अब मैं क्या कर दूँ, दोनों साइड स्क्वायर कर लेता हूँ, बोथ साइड स्क्वायर। ठीक है, दोनों साइड वर्ग करने पर तो क्या हो जाएगा, दोनों साइड वर्ग करने पे एक यहाँ वर्ग हो जाएगा और यहाँ भी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ कितना हो जाएगा, जब यहाँ स्क्वायर होगा तो एक फाइव बाहर आ जाएगा, क्योंकि ये वाला रूट खुल जाएगा स्क्वायर से। जैसे देखो ना, मैं यहाँ स्क्वायर करता हूँ, इस स्क्वायर से ये वाला रूट कट जाएगा, क्या हो जाएगा, ये वाला रूट कट जाएगा। तो क्या बचेगा, अब अंदर वाले रूट तो बचे रहेंगे, रूट फाइव रूट फाइव और इस सो ऑन इन्फिनिटी तक बचा रहेगा ऐसे ही। और ये बराबर में क्या हो जाएगा, एक्स का square. Both side both side मैंने स्क्वायर लिया। ठीक है, अब ध्यान दो जरा, ये तो ठीक है रूट फाइव आ गया, पर यहाँ से लेके यहाँ तक देखो, क्या ये यही नहीं है, रूट फाइव रूट फाइव और ऐसे चलता जाएगा कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, और ये भी क्या है, रूट फाइव रूट फाइव अनंत तक। ठीक है, इसका मतलब ये है जो ये हमने शुरू में लिया था x, यही क्या है, x के बराबर है। तो कितना हो जाएगा ये फाइव एक्स। आप इस तरह भी सोच सकते हो, ये कोई सीरीज है, रूट फाइव की सीरीज है अनंत तक, उसमें से हमने एक बाहर ले लिया। ठीक है, तो आप ये समझ जाओ कि समुद्र है, सागर है, सागर से एक बाल्टी पानी निकाल दी तो कुछ पानी कम होगा? नहीं होगा, वो उतना ही बचेगा। तो उतना ही बचा है ये अभी भी, तो कितना हो गया ये फाइव एक्स। फाइव एक्स की वैल्यू कितनी होगी, एक्स स्क्वायर, हमने एक्स लिया है, स्क्वायर से एक्स कटेगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव। इसका आंसर इसलिए फाइव होता है क्योंकि ऐसा इसका सॉल्यूशन है। ठीक है, इसका आंसर आपको सिर्फ ध्यान क्या रखना है कि फाइव होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं एक।
आपने देखा होगा एक इस टाइप का क्वेश्चन होता है, जैसे root twelve plus root twelve plus root twelve और ये सो ऑन इन्फिनिटी तक। ऐसा कुछ देखा होगा आपने, रूट के अंदर बारह प्लस फिर अब प्लस में है, उस समय तो गुणा में था, अभी क्या है प्लस में है, ठीक है। तो हमें कुछ नहीं करना है, इसका हमने ऐसा देखना है, ऐसे दो गुणनखंड लेने हैं, ऐसे दो फैक्टर लेने हैं जिनका डिफरेंस कितना होना चाहिए, सिर्फ वन। ऐसे दो गुणनखंड लेने हैं इस बारह के, ऐसे दो फैक्टर लेने हैं जिनका बीच का डिफरेंस वन होना चाहिए। ऐसे कौन से हैं, वैसे तो इसके फैक्टर छः और दो भी हैं, पर इनके बीच का डिफरेंस वन नहीं है, कितना है, फोर है, तो हम इसे नहीं लेंगे, ठीक है। हम क्या लेंगे, एक फोर लेंगे और एक थ्री लेंगे, फोर और थ्री, क्योंकि इनके बीच का डिफरेंस कितना है, वन है। अब जो हमारे दो फैक्टर होंगे उनमें से बड़ा वाला, अगर यहाँ देखो, अगर यहाँ प्लस है, अगर प्लस है तो हम बड़ा वाला फैक्टर उठाएंगे और हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर। आंसर क्या हो जाएगा हमारा, फोर। अगर यहाँ माइनस होता तो हमारा आंसर क्या हो जाता, थ्री। जैसे ही अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये रूट है, रूट के अंदर बारह माइनस बारह रूट ट्वेल्व और सो ऑन इन्फिनिटी, ठीक है। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा, करना वही है, इसके दो फैक्टर लेने हैं, फैक्टर ऐसा होना चाहिए जिनके बीच का डिफरेंस क्या होना चाहिए, वन, वन डिफरेंस है, ठीक है। अब यहाँ माइनस है, इसके लिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। आंसर क्या होगा, थ्री, ठीक है। अगर प्लस है तो बड़ा वाला फैक्टर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, और अगर माइनस है तो छोटा वाला फैक्टर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब इसे भी देखते हैं कैसे किया है, इनमें से एक ही करता हूँ, एक माइनस है एक प्लस है, चलो दोनों का लेते हैं, यहाँ करते हैं। इसको बराबर ले लिया x, ये पूरा जो है हमारा इसे बराबर हमने ले लिया x। इसमें भी बोथ साइड मैंने स्क्वायर किया, दोनों साइड स्क्वायर करने पे क्या हो जाएगा, ये बाहर वाला रूट खुल जाएगा और वहाँ एक्स स्क्वायर लग जाएगा। तो कैसे हो जाएगा ये, ट्वेल्व प्लस रूट, बाकी तो वैसे रहेगा, ट्वेल्व प्लस रूट ट्वेल्व और सो ऑन इन्फिनिटी और बराबर एक्स स्क्वायर बन जाएगा। बनेगा नहीं बनेगा? अब देखो ये मैंने क्या बताया, फिर से वही आ गया जो ये है, और वो किसके बराबर है, x के बराबर है, इसलिए मैं इसे x लिख सकता हूँ सीधे सीधे। तो क्या हो जाएगा, बारह प्लस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा। अब हमारे पास क्या बन गया, द्विपद प्रमेय बन गया, ठीक है। कैसे करेंगे अब इसे सॉल्व, एक्स स्क्वायर इसको उस तरफ ले जाते हैं सबको, माइनस एक्स माइनस बारह बराबर जीरो। अब इसे गुणनखंड करना है, गुणनखंड कैसे होते हैं, इस बीच वाले को ऐसा तोड़ना है, गुणा करके इतना आए, पर ये माइनस है, माइनस करके इतना आना चाहिए, गुणा करके बारह के बराबर और प्लस या माइनस करके x के बराबर, क्योंकि यहाँ माइनस साइन है तो इसलिए माइनस करके वन आना चाहिए, वन एक्स आना चाहिए। तो ऐसा कैसे में टूटेगा ये, एक्स स्क्वायर माइनस, हम इसे तोड़ सकते हैं फोर एक्स और माइनस थ्री एक्स में, और माइनस ट्वेल्व बराबर जीरो हो जाएगा, हो जाएगा। अब ये अंदर वाला टूट गया, x को हमने four x minus three x, four x minus three x कितना होता है, एक्स ही होता है, ठीक है। अब इसे हम और सॉल्व करेंगे, x square minus four x, अभी माइनस अंदर के साथ गुणा होकर प्लस बना देगा, तो प्लस थ्री एक्स माइनस बारह बराबर जीरो हो जाएगा। अब फैक्टर लेंगे हम, यहाँ से तो एक्स फैक्टर आ रहा है, यहाँ से थ्री फैक्टर आ रहा है, यहाँ एक्स फैक्टर आया तो क्या बचेगा, एक्स माइनस फोर अंदर, यहाँ पे इस, इस इन दो में क्या आ रहा है, प्लस थ्री फैक्टर कॉमन आ रहा, कॉमन आ रहा, सॉरी फैक्टर नहीं कॉमन, यहाँ से हमने कॉमन क्या लिया, एक्स कॉमन लिया, अंदर एक्स बचा और माइनस फोर बचा। यहाँ से हमने थ्री कॉमन लिया, प्लस का थ्री, अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस फोर बचेगा बराबर जीरो, ठीक है। अब इससे क्या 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 वो हो गया, फैक्टर हो गया, एक हो गया एक्स प्लस थ्री, दूसरा हो गया एक्स माइनस फोर बराबर जीरो, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, देखो एक है एक्स प्लस थ्री और एक है एक्स माइनस फोर अब बराबर जीरो। जब भी दो संख्याएं गुणा होती हैं, दो संख्याएं गुणा कब होती हैं और उनका प्रोडक्ट जीरो है, इस चीज़ को ध्यान दो, दो संख्याएं गुणा हो रही हैं उनका प्रोडक्ट जीरो है। एक संख्या ये है एक्स प्लस थ्री, एक संख्या है एक्स माइनस फोर, दो संख्याएं हैं उनका प्रोडक्ट जीरो है। ये कैसे संभव है? सिर्फ एक केस में संभव है जब उनमें से एक संख्या जीरो हो या दोनों जीरो। ये तभी हो सकता है कि दो संख्याओं को, जैसे देखो मैं दो गुणा तीन करता हूँ जीरो नहीं होगा, दो गुणा जीरो करता हूँ तब जीरो होगा, ठीक है। क्या बोला मैंने? जीरो प्रोडक्ट आने के लिए जीरो से गुणा होना जरूरी है। इसका मतलब या तो ये या ये जीरो होगा, ठीक है। तो हम बारी बारी से लेते हैं। हमने लिया x प्लस थ्री बराबर जीरो, या तो ये जीरो होगा, तो ये अगर ये जीरो है तो x का मान कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा।
दूसरा केस x माइनस फोर बराबर या तो जीरो, तब जीरो हुआ होगा, तो x माइनस फोर अगर जीरो है तो x बराबर कितना हो जाएगा, फोर। ठीक है, अब देखो ये नेगेटिव में है, हम ये वाला नहीं लेते हैं, इसे इग्नोर कर देंगे और हम क्या लेंगे, ये पॉजिटिव वाला हमारा आंसर हो जाएगा बड़ा x बराबर फोर। अगर हम जो माइनस वाला जिसमें माइनस था ना बीच में, जैसे बारह माइनस वाला था उसे करते तो यहाँ पे ये x बराबर प्लस थ्री आता और x बराबर माइनस फोर आता, फिर माइनस वाला फोर वाला होता हम उसे नहीं लेते, हम किसे लेते सिर्फ x प्लस x बराबर प्लस थ्री वाला, वो माइनस वाले के लिए। ठीक है, ये भी हो गया आपका। आपको ध्यान रखना है अगर माइनस हो तो छोटा वाला हमारा आंसर होगा और अगर प्लस हो तो बड़ा वाला आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन करते हैं। अच्छा, अब एक क्वेश्चन ऐसा होता है जिसमें लिमिटेड होता है, अभी तक तो अनंत तक है, इन्फिनिटिव तक है। अभी क्या होता है, चौथा क्वेश्चन लेते हैं, चार हो तीन हो गया, चौथा है, चौथा क्वेश्चन। जैसे रूट के अंदर एट और फिर एक गुणा में है एट, जैसे शुरू वाला था एट और एट, बस इतना है, इससे अधिक नहीं है। पहले वाला क्या था, root five root five root five और यहाँ चल के इन्फिनिटिव, मतलब वो इतना लंबा था। ठीक है, पर इसमें क्या है, इसमें लिमिटेड है, लिमिटेड मतलब सीमित दिया हुआ है, आठ रूट आठ रूट आठ रूट आठ रूट आठ। इसका आंसर बोलता है क्या क्या होगा, तो इसके लिए क्या करना है, एक वैसे तो फॉर्मूला है इसका, पर मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। इसकी ट्रिक क्या है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको लेना है दो, टू लेना है, टू की पावर जितनी बार ये आठ होगा उतना ले लेना है। कितनी बार है आठ, वन टू थ्री फोर, टू की पावर फोर कर देना है। क्या बोला मैंने, हर केस में चाहे आठ हो चाहे पाँच हो चाहे तीन हो, कुछ भी उसके अंदर लिखा हुआ टू की पावर फोर ही करना है। मैं बताऊंगा ऐसा क्यों करना है। टू की पावर फोर किया, फोर, ये फोर क्या है, जितनी बार ये है वन टू थ्री फोर, अगर एक बार आठ और होता तो हम यहाँ फाइव लेते हैं। ठीक है, टू की पावर फोर कितना होता है, सोलह होता है। अब क्या करना है, इस सोलह में से एक माइनस करना है और इसके ऊपर लिख देना है। कैसे, इस सोलह में से एक माइनस करके इसके ऊपर लिख देना है फिफ्टीन। अब ये जो फ्रैक्शन है यही हमारा आंसर कैसे हो जाएगा, जो ये आठ है, ये आठ है ना, इस आठ को लिखना है, उसकी पावर क्या लगा देनी है, फिफ्टीन बाई सिक्सटीन, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक बार फिर बताता हूँ क्या किया मैंने। इसके अंदर कुछ भी हो, मान लो यहाँ पे चार है, चार चार नहीं लेते हैं, जैसे फाइव ही लेते हैं, फाइव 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 और फाइव। तो क्या करेंगे, जितनी बार है टू की पावर उतना ले लेंगे। यहाँ पे कितनी बार है five, one two three four, four बार है। टू की पावर, टू की पावर फोर किया, टू की पावर फोर होता कितना है, सोलह होता है। अब उस सोलह में से एक माइनस करके ऊपर लिख देना उसकी, ठीक है, सोलह में से एक माइनस करके ऊपर लिख देना। अगर यहाँ पे टू की पावर फाइव होता, बत्तीस होता, बत्तीस में से एक माइनस करके थर्टी वन लिखते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। अब जो ये फ्रैक्शन आया, जो ये भिन्न आया, उसको जो इसके अंदर है रूट के अंदर, उसकी पावर लगा देनी है, वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। अभी देखो इसके लिए एक फार्मूला भी है, वैसे अगर आपको ये पसंद नहीं आ रहा तो आप फार्मूला याद कर सकते हो। इसका फार्मूला है x की power one minus one by two की पावर एन, ये इसका फार्मूला है। X माइनस एक्स की power one minus one by two की पावर एन। देखो इसमें x तो यही होगा जो ये फाइव है, तो मतलब फाइव की power one minus one by two की पावर एन, टू की पावर एन, एन मतलब जितने बार ये आया है नंबर, एक दो तीन चार बार आया है, तो चार बार आया तो चार ले लेंगे, तो कितना हो जाएगा अभी ये फाइव की पावर सोलह हो जाएगा, दो की घात चार सोलह होता है, सोलह गुणा सोलह माइनस वन बाई सोलह, तो कितना हो जाएगा ये पाँच की पावर पंद्रह बटे सोलह, ठीक है। ये भी उतना ही होता है अगर हम इसे करते तो। यहाँ पे सिर्फ हमने आठ लिया है, पहले वाले में आठ था, इसलिए अगर पाँच है तो पाँच की पावर पंद्रह बटे सोलह होता, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब मैं इसे एक्सप्लेन करके दिखाता हूँ ऐसा कैसे होता है। आप इस फार्मूला को ध्यान रखो, ये फार्मूला ये हमने निकालना है, एक्सप्लेन करके हमें ये निकालना है, ठीक है। मिटा देता हूँ इसे। अब एक चीज़ देखो, अगर मैं इसकी पावर हटाऊँ, मान लो ऐसा है, पाँच ही लेते हैं, एक्स लेने की ज़रूरत नहीं है, ये कुछ इस तरीके से है, ठीक है। अब क्या करूँ मैं, अगर इसकी पावर हटाता हूँ तो मैं क्या लिखना पड़ेगा मुझे, पाँच की पावर वन बाई टू अंदर वन बाई फोर, फिर उसके अंदर वाला पावर वन बाई एट, उसके अंदर वाला वन बाई सोलह, होगा नहीं होगा। ऐसे ही अगर ये एन टर्म तक हो, एन टर्म तक, तो एन टर्म तक लेना पड़ेगा हमें, लेना पड़ेगा। अब मैं इसे फ़िलहाल कुछ देर के लिए भूल जाता हूँ, इस फाइव को भूल जाता हूँ, ठीक है। मैं सिर्फ इस पावर को लेके चलता हूँ। पावर ली मैंने one by two plus one by four plus one by eight और ये सो ऑन एन तक, एन नंबर तक, ठीक है। अब क्या किया मैंने, अब आपको दिख ही रहा होगा ये क्या है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है, है कि नहीं है, गुणोत्तर श्रेणी है। कैसे, इन दोनों का रेशियो सेम है, मतलब इन दोनों का रेशियो क्या है, वन बाई टू, इन दोनों का रेशियो क्या है, वन बाई टू, मतलब इसमें से इससे भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाई टू निकलेगा, ठीक है। देखो जैसे इसमें वन बाई टू से गुणा किया तो कितना आया, वन बाई फोर, फिर जब वन बाई फोर आया ये वाला, इसमें फिर वन बाई टू से गुणा किया तो कितना आया, वन बाई एट। वैसे ही अगले वाले वन बाई एट को वन बाई टू से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, वन बाई सिक्सटीन। तो यही चलता रहेगा आपका, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, रेशियो क्या है इसका, वन बाई टू है। आर कितना है, वन बाई टू। ए कितना है, ए बोलते हैं किसे, फर्स्ट टर्म को, पहले पद को क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं। ए कितना है, वन बाई टू, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या है, देखो गुणोत्तर श्रेणी के पदों का योग, ठीक है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के का सम। तो इसका फॉर्मूला लिख लेते हैं। इसका फॉर्मूला क्या है, S N equal to A into one minus R के power N by one minus R. ये इसका फॉर्मूला होता है ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन के सम का, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है। इसमें अगर हम इसका जो ये वैल्यू है पुट कर दें तो देखो हमारे पास हमारे पास वही मिलेगा। जैसे ए, ए क्या है, one by two, one by two, one minus R की power N, one minus R, R क्या है, one by two, one by two की पावर एन, ठीक है। इसकी पावर एन रखेंगे तो वन का वन ही हो जाएगा, अब इसके पावर एन रह जाएगा बस, ठीक है। और नीचे क्या है, वन माइनस आर, आर मतलब one by two, one by two, ठीक है। One minus one by two तो वन बाई टू ही हो जाएगा, वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, one minus one by R की पावर एन। तो कितना होता है ये, ये हो गया ना उतना ही जितना मैंने आपको बताया था। क्या बताया था मैंने, x की power one minus one by two की पावर एन, हमारे पास ये फॉर्मूला है। आ गया हमारे पास ये, ये तो हमारी सिर्फ पावर ही है ना ये, कि हमने यहाँ से सिर्फ पावर लिया है, यहाँ से पावर उठाया है, ये पावर उठाया है यहाँ से हमने। मैंने क्या बोला था, पहले तो ये इसके फॉर्म में तोड़ा मैंने, फिर उसके पावर लिया मैंने, सिर्फ one by two plus one by four plus one by eight, one by sixteen और सो ऑन एन तक। जो ये पावर ली थी हमने, पावर से हमारा ये निष्कर्ष निकला लास्ट में, मतलब ये पावर है, किसकी पावर, इस फाइव की, तो फाइव की पावर कितना, इतना, तो वहाँ पे एक्स है तो हमने ये फाइव है, ठीक है। इस तरह से इसका सॉल्यूशन होगा, ठीक है। आगे और क्वेश्चन करते हैं।
एक और क्वेश्चन होता है जैसे under root seventeen plus root seventeen plus root seventeen और so on infinity, so on infinity तक। अब देखो पिछले वाले में ऐसा ही क्वेश्चन था, यहाँ पे ट्वेल्व था, ट्वेल्व के गुणनखंड हो जाते हैं दो ऐसे गुणनखंड, जैसे ट्वेल्व था ना, बोला था ऐसे गुणनखंड जिनका डिफरेंस कितना हो, वन हो, फोर और थ्री था, पर सेवनटीन कैसे कोई गुणनखंड नहीं होगा। सेवनटीन गुणनखंड क्या होगा, सत्रह और एक, डिफरेंस तो सोलह है, हमें डिफरेंस वन चाहिए। तो इसके लिए आप चाहो तो उसी टाइप से कर सकते हो, बाद में श्रीधराचार्य का फॉर्मूला लगा करके आप सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो आपको सीधे याद क्या रखना है, याद रखना है four a plus one plus one by two, ये आपको याद रखना है, ये फॉर्मूला। इसके लिए क्या रखना है याद, root four a plus one plus one by two, ठीक है। अब देखो इसमें मान रख देंगे फोर रूट फोर ए, ए कितना, इस सेवनटीन को लेंगे एक जगह पे, क्या लेंगे सेवनटीन, सत्रह प्लस वन प्लस वन, ये भी रूट के अंदर है अभी, ठीक है, और प्लस वन अलग से है बाई टू हो जाएगा, ठीक है, और बराबर क्या हो जाएगा अड़सठ और ये सिक्सटी नाइन, कितना sixty nine plus one by two, तो हमारा आंसर कितना होगा इसका, root sixty nine plus one by two, ठीक है। अगर आप चाहो इसे श्रीधराचार्य फॉर्मूले से करना चाहो तो उससे भी कर सकते हो, ध्यान रखना इसको, ये आंसर ध्यान रखना, ऊपर लिखते हैं root sixty nine plus one by two, ये हमारा आंसर है, ठीक है। अब मैं इसे श्रीधराचार्य फॉर्मूले से करता हूँ और उससे हम सॉल्व करते हैं, देखते हैं कैसे निकलता है, ठीक है। सबसे पहले वही अपना वही वाला केस, बराबर एक्स मान लो, दोनों साइड स्क्वायर करें, दोनों साइड स्क्वायर ये वाला रूट हटेगा और वहाँ स्क्वायर लग जाएगा, तो क्या हो जाएगा सत्रह प्लस रूट सत्रह प्लस रूट सेवनटीन प्लस और सो ऑन इन्फिनिटी बराबर क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर वही ये वाला टर्म क्या है, एक्स के बराबर है, तो सेवनटीन प्लस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर इसको हम द्विघात समीकरण के रूप में लिखते हैं, एक्स स्क्वायर ये उस तरफ से जाएगा माइनस एक्स और माइनस सेवनटीन बराबर जीरो हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या करना था, यहाँ पे इसके ऐसे दो गुण, इसके ऐसे दो पार्ट में तोड़ना था, गुणा करके इतना आना चाहिए था और माइनस करके वन एक्स आना चाहिए था, पर ऐसा हमारे पास कुछ है नहीं, तो हम यहाँ पे क्या लेते हैं, श्रीधराचार्य का फॉर्मूला। क्या है फॉर्मूला देखते हैं, minus b plus minus root B square minus four A C by two A, ये हमारे पास श्रीधराचार्य का फॉर्मूला है, ठीक है। अब हम, हमें यहाँ से लेना है A B C. A B C क्या होता है इसमें ध्यान दो ज़रा, अगर इस टाइप से कोई इक्वेशन होती है, जैसे ये होती कैसे, A x square plus B x plus C बराबर जीरो, इस टाइप से क्वेश्चन होती है, ठीक है। मतलब जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा, एक्स स्क्वायर का गुणज होगा वो ए आएगा, जो एक्स का गुणज होगा, एक्स कोफिशिएंट होगा वो बी आएगा, और जो लास्ट में कांस्टेंट टर्म है वो सी की जगह पे आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं ए बी क्या है, ए यहाँ पे है वन है, इसका कोफिशिएंट क्या है वन है, बी सॉरी एक्स नहीं बी, एक्स का कोफिशिएंट वन माइनस बी है तो माइनस वन, सी कितना है माइनस सत्रह। अब इसे हम इसमें पुट कर लेंगे, हमारा वही आंसर आ जाएगा। देख लो जरा, बी माइनस वन है, माइनस यहाँ पहले से माइनस है, माइनस माइनस का प्लस प्लस वन हो जाएगा वन, प्लस माइनस ले लेते हैं, plus minus root B square, इसका स्क्वायर करेंगे तो वन हो जाएगा, ये माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, ठीक है, तो वन और माइनस फोर ए सी, सत्रह एक और चार गुणा फोर ए सी मतलब चार गुणा वन गुणा माइनस सत्रह, ठीक है, और by two A, two into one, ठीक है। अब देखो जरा ध्यान से देखो, इसे माइनस है माइनस है प्लस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये वन प्लस माइनस रूट और ये one plus sixty nine by two, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस माइनस क्यों आया है, अगर यहाँ माइनस होता तो माइनस वाला टर्म यूज़ करते हैं इसी में, अगर प्लस है तो हम प्लस वाला टर्म यूज़ करेंगे, ठीक है, प्लस है तो ये प्लस वाला टर्म यूज़ करेंगे, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, इससे आगे यहाँ पे कर लेता हूँ रूट, पहले मैं इसको लिख रहा हूँ, ठीक है, आगे पीछे लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, वन और ये plus one, plus one by two है, इतना ही है ये, ठीक है। अच्छा सॉरी, सत्तर चौक अड़सठ और एक ये प्लस होगा ना, पहले सिक्सटी नाइन नहीं सिक्सटी एट था, और ये एक प्लस वन सिक्सटी नाइन, अब जाके सिक्सटी नाइन हुआ, ठीक है। मैंने पहले यहाँ गुणा गुणा भी कर दिया, जोड़ भी दिया, और मैंने सिक्सटी नाइन प्लस वन भी लिख दिया, ठीक है, थोड़ा गलती हो गई है, पर यहाँ पे सिक्सटी एट और अब ये प्लस होगा प्लस वन, अब सिक्सटी नाइन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा आंसर जाएगा root sixty nine plus one by two, ये भी कितना है root sixty nine plus one by two. तो हम इसे इस तरीके से भी कर सकते हैं, और जो मैंने पहले बताया आप उस तरीके से कर सकते हो, पहले वाला ज़्यादा बढ़िया है। फिर से बताता हूँ पहले वाला क्या है, पहले वाला सीधे सीधे एक फार्मूला है, आपको ध्यान रखना है, root four A plus one plus one by two, बस इतना सा है। अगर एक माइनस होगा यहाँ तो यहाँ माइनस कर देंगे, यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस कर देंगे, ठीक है। तो इसको फिर से करते हैं, Root four into seventeen plus one और प्लस वन बाई टू, सात आठ चौको अड़सठ होता है, प्लस वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा, सिक्सटी नाइन रूट यहीं तक प्लस वन बाई टू, ठीक है। इस तरह से हम इसे कर सकते हैं। अगर यहीं पे माइनस होता है, अगला क्वेश्चन, अगर यहाँ माइनस है तो हम क्या करेंगे, आपको बताया मैंने फॉर्मूला वही है, बिल्कुल वही है, फोर ए प्लस वन, सिर्फ यहाँ पे माइनस है अब वन बाई टू, इससे पहले यहाँ प्लस था, जैसे ये वाला प्लस ना, अब यहाँ माइनस आ जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, root sixty nine minus one by two, ये इसका आंसर होगा, ठीक है। कितना क्वेश्चन हुए, चलो जितने भी होंगे चार पांच, आगे बढ़ते हैं। एक अगला क्वेश्चन होता है इसी तरीके में, कैसे, इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा, root six plus root six minus root six plus root six minus और ये सो ऑन अनंत तक। अब देखो इसमें क्या डिफरेंस है, इससे पहले जो भी हमें मिला था उसमें क्या था, सिर्फ प्लस प्लस था या सिर्फ माइनस माइनस था। इसमें क्या है, प्लस भी है और माइनस भी है, क्या है, प्लस भी है और माइनस। अच्छा इसे कैसे करना है, ध्यान रखना है, इसे करना है रूट, इसका formula four a minus three, अब यहाँ पहले वाले में प्लस है तो यहाँ प्लस वन बाई टू, अगर पहले वाले माइनस दूसरे वाले प्लस होता है तो यहाँ माइनस आता है, ठीक है, बाकी पूरा फॉर्मूला वही आना है, root four a minus three plus one by two. तो इसे करते हैं सॉल्व, रूट फोर ए की जगह पे सिक्स आएगा, six minus three plus one by two, कितना हो जाएगा ये, छः चौको चौबीस में से तीन गया इक्कीस, root twenty one plus one by two, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन और लेते हैं ऐसे ही, अब यहाँ पे माइनस लेता हूँ मैं, पहले माइनस है फिर प्लस है, फिर माइनस फिर प्लस, अभी चेंज हो गया, पहले प्लस था फिर माइनस था, पर अब पहले माइनस है फिर प्लस है, ठीक है। तो इस वाले को कैसे करेंगे, कुछ नहीं है, फॉर्मूला वही है, बस यहाँ पे प्लस का माइनस हो जाएगा, बाकी सब वही रहेगा, ठीक है, सिर्फ यहाँ पे प्लस का माइनस हो जाएगा और अब यहाँ भी माइनस हो जाएगा, फिर बाकी यहाँ भी माइनस, बाकी पूरा फॉर्मूला वही रहेगा और हमारा answer root twenty one minus one by two आ जाएगा, ठीक है। चलो दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। फिर मिलते हैं अगले टॉपिक में, ठीक है।